एक छठी सबब छठा सबब शैतान का खल्वा अगर इंसान के जिहनों दिमाग पर शैतान गारिबा जाये को इंसान को पुन हिकार बना था अहम बात मैं यहां पर बताता चलू और इसको आप नोट कीजिए अल्लाग रबुल आलमीन शैतान को सिर्म मुहनत नहीं थी शैतान कि अधिन काताना अंजिर्मी इलाइयों ने वासूल कियामत तक महनत के साथ साथ उसको हथियार भी अता किये गए इंसानों को गुम्रा है करें पांच अहम हथियार आल्ला है रबुल आलमीने शैतान को अता किये हैं पाइली जीज़ शैतान हमको तो देख सकता है लेकिन हम उन्हु याकुम हुआ वा कबीरुटू मिनःजु ला तरवुलुखुम। अल्हान था चैसका पर्माई कि शैतान और उसका कवीला तो तुमें धे तालिम तुम को नहीं धे तो यह सो इससे एहम हथियात वह थाल्ला ने शैतान को दिया दोसरा अहम हतिया तीसरा हतिया शैतान को अल्लाग ने इतनी सलाहियत दी वे कि वो बुरे कामों को मुजयन करके खुमसूरत बना करके हमारे सामने पेश कर सने इंतहाई बुरे काम को अच्छा बना करके हमारे सामने पेश करने की सलाहियत शर्टान को अल्ला ने दिये, तीसरा हतिया, चोचा हतिया, अल्ला रब्ब रालमीन ने उसे इतनी ताकत दी रहे, वो चंद मिनट में एक जगा से दोसरे जगा कहुंसा, हदरते सुवेवान अलिस सलातों सलाम को वाकिया आया, कीजिये फर्माया, कौन तख्त को लाएगा, मल बलक जपकने से पहले वो तख्त मला करके यहां पर प्यशक कमेंद जचाता, कितनी ताकत बला देजी फपता रहे, प्कीतने किलोमिटर की दूरी जहां वो बुरे अमनों को मुजिएन करके हमारे सामने पेश कर सकता है। वही अल्ला रभ राल्मीन हमारे साथ रेता है। एक शेयतान तो हमेशा हमारे साथ मौझूद है अल्ला रब लागमी ने लगा दिया गुम राह करने जे उसको असलिह और हतियार दियो अधियत बेले देखते है अधिया लिल्ला विखेर, विवे रबायत उक्किला, विवे इन जिन्न विवे रभाहु मुस्लिम। तिक इतारी सिफत लिवे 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 ब्यावत वे जन्द रणाद। अबिसे को जो इसके साथ चिंटा रहे कभी उससे जुदा ना हो अलग ना हो वहाईसियते करीम उसके साथ एक शैतान लगा लगा आ गया गया जो उसके साथ हमेशा रहता आगे सहाब एकराम ने पुछा है लगा नभी ने रहता है लेकिन मेरे अग तुम्हारे के फरक क्या है और दोसरी रिवाद में कि फास्लमा जिन लोगों ने पड़ा तो ये तर्जमान किया कि वो इसलाम लिया है और जिनों ने का फास्लमा तो कहा कि मुझे अल्लाद ने उससे महफूस कर दिया बचा दिया लेकिन बहरार एक शैतान मेरे साथ दी और दोसरी रिवाद माता है कि एक शैतान शैतान में से एक आदमी और फरिष्टों में से एक हर इनसान के साथ मौझे है करीम उखु मिनल जिन वो करीम उखु मिनल मनाई है हर आदमी को एक शैतान और फरिष्टे के साथ लगा दिया गया या हर आदमी के साथ एक शैटान और एक फरिष्टा हमेशा मौजूद है तो अल्लाग रबुलावमी में शैटान को बहाइसियत करीम बहाइसियत साथी हमारे साथ लगा दिया गुम्राह करने के लिए हमको भैकाने के लिए लेकिन यहाँ पर यह बात भी याद रहे है कि जहाँ पर अल्लाग ने शैटान को इतनी ताकत दिये वहीं इनसानों को भी उससे बचने की ताकत अता की ऐसा नहीं कि सिर्फ शैटान को ताकत देरी की जाकर के मिरबंदों को गुम्राह कर बल्कि बंदों को भी ताकत अता की है कि वो शैतान से कैसे बचे शैतान लगाया तो शैतान के साथ साथ एक फरिष्टा भी लगाया शैतान गुमरागी ले ले जाता है फरिष्टा नेगियों की तरफ रास्ता दिखाता शैतान बहकाता गए फरिष्टा अच्छाई के दर उसकी रहनमाई करता है अब इनसान के ऊपर है इम्मा शातिरा वज्मा कफूरा चाहे शुकुल गुजारी करे चाहे नाशुकरी करे चाहे अच्छे रास्ते पर चले या बुरे रास्ते पर चले अब फैसला इनसान के ऊपर और इसे ही अल्ला के नभी सल अल्ला असल ने बेख्शुमार दुआएं हमको सिखलाई हैं शैतान से बचने के लिए उन दुआओं का इहतिमाम हमको शैतान से बचाएं और इसे ही अल्ला के लिएम यसाज़ हैं